हाई फ्रेंट्स वेल्कम टू सो नीजुन फ्रेंट्स आजकी हमारे डिंट्स है ये बढ़त हम लोग thats किट्ट्क शेंग रहता है developer के बच्ट श्यग के लिए बहुत लिभी ईजिया बच्छे बड़े सबständ मुंनाक मिल्कीं पल칙 स्टॉ इस चिल्ड्स तो है पर आप ये kit kat shake बनाईए और अपने बच्चे को सर्प्राइज कीजिए तो चली स्टार्ट करते हैं लेस्टार्ट किट-kaat shake बनाने के लिए याँ पर एक लास चिल्ड मिल्क लिया है दो पैकेट किट-kaat के लिये है थोड़ी सी चोको सिरप लिया है और यह homemade whipped cream लिया है और इसके साथ हम टू स्कूप्स ले लेंगे आइस क्रीम वेनेल आइस क्रीम मैंने इसे फ्रीज में रखा हुआ है यह ज के लिए यूज होगी फ्रेंट्स आप चाहे तो इसमें डाक चॉकलेट भी थोड़ी से डाल सकते हैं अगर चॉकलेट फ्लेवर ज्यादा पसंद करते तो अब हम इसमें वेनिला आइस क्रेम दो स्कूप से इसे डाल देंगे यह चील रहे इसलिए मैंने फ्रिजर में रखा है चॉकलेट सिरप के साथ इसमें हम यह किटकेट शेक को ढाल देंगे फ्रेंट्स यह किटकेट शेक बनाने के लिए मैंने यहां पे देड़ ग्लास दूद यूज किया है दो ग्लास शेक के लिए यहां पे इसमें भी हम निकाल लेंगे और इसमें हम वीप क्रिम के साथ ट टॉपिंग करें जिसे दिखने में और अच्छी लगेगी और इसके उपर हम चॉकलेट सिरप और चॉकलेट चिप के साथ कानिशिंग करेंगे फ्रेंड्स आपके पास अगर चॉकलेट चिप्स नहीं है तो आप इसके उपर सिर्फ किट कैट चॉकलेट को तोड़ करके वाव देखिए तयार है हमारा किट कैट शेक इस चिल्रेंस टेप पे आप ये किट कैट शेक को ज़रूर बनाएए खुद भी पीजिए और अपने बच्छों को पिलाएए उन्हें तो ज़रूर पसंद आएगी सो फ्रेंड्स आपको अगर ये रेस्पी अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक करें और शेयर करें अपने डियर वन के साथ ये रेस्पी को और आपको अगर ये रेस्पी मेरी रेस्पी साची लगती तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें फिर मिलते नए रेस्पी के साथ अब तक के लिए, बाँ बाई, टेक केर